पे करना चीए किस के लिए सेल्प, स्पाउस, डिपेंडेंट बच्चे और पेरेंट्स इनके लिए पे करना चीए और कैश होड़के किसी भी मोड से पे करेगा अगर ये तीनों condition satisfied हो जाएगी तो इस medical insurance premium का deduction मिलेगा अब देखते है preventive health check-up का deduction का मिलेगा और वो मैं लिखना हूँ उस side पे preventive health check-up इसका deduction का मिलेगा if it is paid by assessi assessi ने खूद पे करना चाहिए किसके लिए पे करना चाहिए तो paid for self spouse dependent children and parents अगर ये तीनों condition satisfied हो जाएगी तो इस medical insurance premium का deduction मिलेगा अब देखते है preventive health check-up का deduction का मिलेगा और वो मैं लिखना हूँ उस side पे preventive health check-up इसका deduction का मिलेगा if it is paid by assessi assessi ने खूद पे करना चाहिए किसके लिए पे करना चाहिए तो paid for self spouse dependent children and parents मतलब same चीज और यहाँ पे mode mode क्या हो सकता है तो any mode including cash ठीक है मतलब preventive health check-up क्या होता है बीमार पढ़ने से पहले में जो खर्चा कर रहा हूँ उसका deduction अब बीमार पढ़ने से पहले में मेरा check-up कर रहा हूँ मैं डॉक्टर के पास गया अब डॉक्टर लोग को में check दूँगा तो वो check लेंगे क्या नहीं लेंगे तो वहाँ पे तो मुझे cash ही देना पड़ेगा चोलो medical insurance company को में check दे सकता हूँ डॉक्टर के पास जाके check दोगे या credit card दोगे नहीं चलेगा उदर तो cash ही देना पड़ता है तो यहाँ पे preventive health check-up का deduction तब मिलेगा if it is paid by assessi for self, खुद के लिए, spouse के लिए, dependent बच्चों के लिए, parents के लिए और यहाँ पे mode क्या हो सकता है तो any mode including cash अगर मैं cash में medical insurance premium pay करोंगा मुझे उसका deduction नहीं मिलेगा but cash में preventive health check-up अगर मैं pay करता हूँ तो मुझे उसका deduction मिलेगा अरे बात समझे क्या अब क्या करना है यह आदा पार्ट हो गया यह बहुत लंबा section है तो पहले आदा पार्ट ऐसा का ऐसा copy कर लो उसके बाद हम इसके आगया का पार्ट करेंगे अभी तक मैंने क्या बोला है कि deduction कब मिल सकता है deduction कितना मिल सकता है यह इसके बात देखेंगे तो पहले यह दोनों पार्ट कापी कर लो सबसे पहले क्या करोगे लिखो deduction for medical insurance heading लिख दिया फिर लिखना individual and H.O.F इन दोनों को मिलता है इसका short note हम लोग बात में लिखेंगे यह पहले समझने के लिए diagram हमने बनाए है तो पहले इसको copy करेंगे सबसे पहले यह copy करना फिर यह दूसरा बाला पार्ट और फिर यह prevent to health check up copy करना अजसे लिखेंगे अब देखते कितना मिलता है ठीके तो मैं इसको हटा लेता हूँ इसका note हम लोग बाद में लिखेंगे पहले सारी diagrams खतम कर लेते हैं अब deduction कितना मिलेगा How much deduction पहले दिखते हैं Medical insurance का कितना मिलता है अब medical insurance premium का deduction उन्होंने क्या कर दिया? उन्होंने दो पाट में divide कर दिया एक तो रखा खुद के family के लिए और parents के लिए उन्होंने अलग से रख दिया और इनकी लिए पे करेंगे तो अलग से deduction मिलेगा And for parents Parents के लिए पे करेंगे तो अलग से deduction मिलेगा मतलब अलग से benefit मिलेगा अब देखो क्या होगा खुद केलिए पे करेंगे Maximum deduction मिल सकता है maximum deduction is equal to rupees 25,000, ठीक है, 25,000 का maximum deduction मिल सकता है, इसका मतलब क्या, यह मेरा gross total income है, suppose 2,00,000, ठीक है, यहाँ से मैं अगर medical insurance premium pay करता हूँ, तो section 80D मुझे यहाँ से minus करने की permission है, और फिर मुझे मिलेगा मेरा net taxable income, अगर मैं 15,000 का premium pay करता हूँ, यहाँ से कितना minus कर सकता हूँ, 15,000, अगर मैं 22,000 का premium pay करता हूँ, कितना minus कर सकता हूँ, 22,000, अगर मैंने 24,000 का premium pay क्या, तो कितना minus कर सकता हूँ, 24,000, बट अगर मैंने 30,000 का premium pay क्या, तो यहाँ से कितना minus करूँगा, only 25,000, अरे मालू मैंना, कम है तो कम लो, जादा है तो limit में रहो, तो अगर कम premium pay क्या, त तो फिर मुझे limit में रहना पड़ेगा, तो इस limit में ही मैं deduction ले सकता हूँ, अब ये तो मैंने क्या कर दिया, अगर खुद के family के लिए self, spouse और बच्चे, dependent बच्चे, इस अपने family के लिए अगर वो कोई premium pay करता है, कोई policy purchase करता है, तो उसको deduction मिलेगा, 25,000, आगे उन्होंने क् अगर असेशी senior citizen है, senior citizen मतलब उसके बीमार पढ़ने के chances ज्यादा, अगर बीमार पढ़ने के chances ज्यादा, तो risk भी ज्यादा, अगर वो ज्यादा risk में उसके सर पे, insurance company के सर पे रख रहा हूँ, तो insurance company मुझसे premium भी ज्यादा लेगी, तो income tax वालोंने क्या बोल दिया, चलो ठी है, तेरा premium जाला है ना, तुझे deduction भी थोड़ा extra मिलेगा, अब deduction कितना मिलेगा, if assessi is senior citizen, और senior citizen का मतलब क्या है, age 60 or more, यहाँ पे 65 नहीं है, 60, age 60 or more, तो कितना deduction मिलेगा, additional deduction of rupees 5,000, मतलब क्या, 25,000 का तो मिलेगा ही, और अगर वो senior citizen है, तो additional 5,000, that means, maximum deduction कितना मिलेगा, rupees 30,000, maximum deduction मिलेगा, rupees 30,000, अरे बात समझ में आई क्या, उन्होंने क्या बोल दिया, अगर self spouse dependent children के लिए, कोई medical insurance premium pay करेगा, उसको maximum deduction मिल सकता है, 25,000, अगर वो senior citizen है, मतलब बुड़ा है, तो बिमार करने के chances जादा, risk भी जादा, तो premium भी जादा, तो income tax ने बोल दिया, चल ठीक है, तेरा premium जादा है, तो तुझे additional deduction मिलना चाहिए, और additional deduction के वज़े से, maximum deduction कितना हो जाएगा, 30,000, तो खुद के लिए 25,000, senior citizen होगा, तो 30,000, अब देखते है, parents के लिए कितना मिल सकता है, parents के लिए उन्होंने क्या बोल दिया, same बोल दिया, maximum deduction मिलना चाहिए, rupees 25,000, और उन्होंने क्या बोल लिया, parents में से कोई भी एक, mommy और daddy में से कोई भी एक senior citizen है, तो additional deduction मिलेगा, 5000, same चीज, if any of the parents is senior citizen, अब senior citizen का मतलब क्या है, तो age 60 or more, मतलब 60 या उससे जादा, मतलब age अगर 59 है, तो उसको senior citizen नहीं बोल सकते है, 60 येत बड़े आ गया, अब वो बन गया senior citizen, अगर parents में से कोई भी एक senior citizen है, then additional deduction of rupees 5000, अब 25,000 तो मिलेगा ही, बट अगर mommy पापा में से कोई भी एक senior citizen है, तो additional 5000 का deduction मिल रहा है, इसका मतलब क्या है, that means maximum deduction is equal to rupees 30,000, इसका मतलब खुद के लिए अलग से deduction मिलेगा, और parents के लिए अलग से deduction मिलेगा, खुद के लिए कितना मिलेगा, 25,000 और अगर मैं बुद्धा हूँ, तो मुझे कितना मिलेगा, अगर मैं मेरे parents के लिए medical insurance premium pay करता हूँ, तो मुझे मिलेगा 25,000 का maximum deduction, maximum का मतलब क्या होता है, अगर मैं उससे कम premium pay करता हूँ, तो मुझे कम deduction मिलेगा, 25,000 से ज्यादा premium pay करता हूँ, कम है तो कम लो, ज्यादा है तो limit में रो, मुझे limit में रहना पड़ेगा, अब ये तो मुझे क्या कर दिया, ये मुझे कर दिया, पेरेंट्स के लिए और खुद के लिए medical insurance premium का, अगर मैं preventive health check-up पे करता हूँ, preventive health check-up, तो उन्होंने क्या बुल दिया, भैसे अब यहाँ पे खुद के लिए और parents के लिए अलग-अलग दी मिलेगा, और यहाँ पे senior citizen हो या नहीं हो, same deduction मिलेगा, कितना मिलेगा, deduction, maximum deduction is equal to rupees, 5000, किस के लिए, for self, spouse, dependent children and parents, सब के लिए, for self, spouse, dependent children, parents, चाहे वो senior citizen हो या नहीं हो, maximum deduction मिल सकता है, rupees 5000, अरे समझा क्या, तुमने क्या कर दिया, medical insurance premium का and preventive health check-up का deduction कितना मिलना चीए, वो उन्होंने देखिया, कब मिलना चीए था, वो तुमने देख लिया, medical insurance premium का deduction कब मिलता है, paid by assessi, for self, spouse, dependent children, parents and more, any more other than cash, और preventive health check-up का deduction कब मिलता है, विट इस paid by assessi, for self, spouse, dependent children, parents and more, any more including cash, ये तुमने देख लिया था, deduction कब मिलता है, अब deduction कितना मिलता है, वो उन्होंने या पे देख लिया, medical insurance premium का deduction कितना मिलता है, 25,000 या फिर 30,000, और parents के लिए 25,000, अगर senior citizen है, तो 30,000, और preventive health check-up का deduction कितना मिलता है, maximum 5000, for self, spouse, dependent children, parents, वो senior citizen हो या नहीं हो, income tax को कुछ फरत नहीं पड़ता, maximum deduction उन्होंने कितना दिया है, 5000, अरे समझा क्या, अब ये तो आपने diagram बनाया है, exam में ऐसा diagram बनाएंगे, अपने को marks नहीं मिलेंगे, वहापे अपने को short note प्रॉपर लिखना पड़ेगा, बट समझने के लिए ये जड़ा easy है, तो जल्दी से काम कर लो, इतना वाला part, फटक से copy कर लो, फिर इसके में आगे बढ़ने वालो, अब इस चीज में एक amendment भी है, छोटी से amendment, पहले ये copy करो, फिर मैं बताता हूँ amendment क्यों आई, अब मैंने क्या बोला था, medical insurance premium मतलब क्या होता है, मेरी और company के बीच में bet, वो bet क्या है, मैं बोलता हूँ मैं बिमार पढ़ने वाला हूँ, company बोलते है, तू बिमार नहीं पढ़ेगा, मैं बिमार पढ़ने वाला हूँ, तो लग गई bet, अगर मैं बिमार पढ़ गया, तो company सारा खर्चा करेगी, और अगर मैं बीमार नहीं पड़ा मतलब मैं बेठार गया तो जितना प्रीमियम मैंने दिया ता सारा कंपणी का सिंपल चीज अब वह ऐसा मैं असी साल का बुड़ा हूं मैं 80 साल का बुड़ा बनके इंकम टाइस कमपनी के पास जा रहा हूं उनको बोल रहा हूं भाई साथ मैं बिमार पढ़ने वाला हूं कमपनी मुलती है हारे बबाब हमको मालोम है तु बिमार पढ़ने वाला है तो अगर मेरी एज 80 या उसे ज्यादा है मतलब मेरे बिमार पढ़ने के चांसेस बहुत जादा है रिस्क बहुत जादा है और इतनी भारी रिस्क अगर मैं इंशुरंस कमपनी के सर पर रखने जाता हूं वो लोग मना कर देते हैं मतलब क्या 80 से जाधा age होगा ना तो insurance company वाली मेरा insurance नहीं करा के दे रहे तो income tax वालों ने क्या बोल दिया कि भाई साब आप अगर insurance premium pay नहीं कर रहे हो मतलब तुम्हें deduction नहीं मिल सकता तो आपको कुछ extra फाइदा हम दे रहे वो फाइदा क्या है अगर मेरी age 80 या उससे जाधा है और मेरा medical insurance possible नहीं है तो insurance company ने बोला तुम्हें medical के expense है न उसका deduction हम दे देंगे medical expense का deduction यहाँ पे नहीं मिल रहा है यहाँ पे क्या मिल रहा है medical insurance premium का deduction मिल रहा है बट इस साल income tax department एक नई amendment लेके आई एक positive amendment लेके आई और यह है कि अगर 80 से जाधा age है और medical insurance possible नहीं है तो medical के खर्चों का deduction मिलेगा तो last sentence इसके नीचे लिखना एक star mark करके क्योंकि यह नहीं चीज़ है तो objective में आने के chances बहुत जाधा है if age of a sacy his spouse or his parents is 80 or more मतलब 80 या उससे ज्यादा age है कि इसकी a sacy उसके spouse उसके parents अच्छा उसके बच्चों की age 80 से ज्यादा हो सकती कि आरे भई तो ये टीक है का थोड़ी ये भी तो चल बसेगा तो यहाँ पर ऐसी प्रोविजन नहीं है अच्छी सी खुद या उसके spouse या उसके parents की age 80 और more है and medical insurance is not available medical insurance is not available then तो क्या होगा deduction under section 80 D shall be allowed shall be allowed for medical expenses तो दवायों का जो भी खर्चा है hospital का जो भी खर्चा है उसका deduction मिलेगा under section 80 D but maximum कितना मिलेगा maximum deduction is equal to rupees 30,000 तो इस इंसान को 30,000 का deduction मिलने वाला है ठीक है तो अब हम लोग क्या करने वाले ये पार लिखने वाले इसके बाद हमने जो diagram बनाए अब इसको अपने को point wise लिखना पड़ेगा क्योंकि अगर तुम लोग को question पूछा explain 80 D अब ये 5 mark के लिए पूछने के chances बहुत कम है 80 D के ओपर अगर question आएगा तो long answer में आएगा 7 marks या 8 marks objective और practical question में तो आए गई आएगा बड long answer में भी आ सकता है 7 या 8 marks के लिए तो वहाँ पे से diagram बनाएंगे तो नहीं चलेगा हम क्या करने वाले हम sentence वाइस लिखने वाले अब तुम लोग क्या करोगे तुम लोग ये हर चीज़ एक बार पढ़ लो तब तक मैं पूरा का पूरा sentence पॉर में लिखके ready रखता हूँ ठीक है अब अगर साथ या आठ माक के लिए अगर उन्हें पूछा के explain deduction under section ATD तो बहुत लंबा असाँ लिखना पढ़ेगा और ये section है भी लंबा अब देख लोग क्या क्या लिखना पढ़ेगा ये मैंने लिखके ready रख दिया question क्या है explain deduction under section ATD है कि नहीं क्या है deduction under section ATD is available for medical insurance premium and preventive health check-up this deduction is allowed for individual and HOF ठीक है अब ये deduction deduction for medical insurance deduction for medical insurance is allowed if it is paid by assessi for self spouse dependent children parents and paid by any mood other than cash ठीक है अब भी for self spouse children और या पे parents का उस डाइगरम को मैंने point wise लिख दिया if maximum deduction for medical insurance if paid for self spouse dependent children is 25,000 तो medical insurance का maximum deduction मिलेगा 25,000 if assessi is senior citizen if assessi is senior citizen then additional 5,000 allowed हो जाएगा तो maximum deduction shall be 30,000 इतो लिख दिया medical insurance का अब maximum deduction of medical insurance इं medical insurance किसके लिए तो for parents वो था self spouse dependent children और ये किसके लिए है for parents इस 25,000 और parents मेंसे कोई भी एक अगर senior citizen है तो additional 5,000 का deduction मिलेगा that means maximum deduction shall be 30,000 फिर देखते है preventive health check-up के बारे में हम लोग क्या करने माले तो यहाँ पर maximum deduction कितना मिलेगा 5,000 सब के लिए for all self spouse dependent children parent चाहे senior citizen हो या नहीं हो कुछ फरक नहीं पड़ता maximum deduction कितना मिलेगा 5,000 अगर यह नया point if age of assessi अगर assessi का age या उसके spouse का age या parents का age 80 और more है age 80 और more है तो फिर medical insurance premium possible होगा नहीं then deduction intersection ATD shall be allowed for medical expenses और यह maximum deduction कितना मिलेगा 30,000 so maximum deduction in such case जहाँ पर medical insurance possible नहीं है और age 80 से ज़ादा है तो maximum deduction मिलेगा 30,000 अब आगे के section हम लोग करेंगे next lecture में कौनसे section बाकी है तो ATC TCC and TTA आज हमने कौनसे कौनसे section किये है ATE कर दिया it is for medical interest on education loan second हमने किया ATU वहाँ पर वो assessi खूद handicap था फिर क्या ATDD ये डबल दी मतलब क्या उसका relative जो dependent है वो handicap है और फिर उसके बाद हमने ये section किया ये है ATD ठीक है तो ये चारो section अच्छे से पढ़ लेना आगे के 3 section भी हम लोग next lecture में करेंगे next lecture आके पहले ये सब कुछ revise भी करेंगे ठीक है तो ये पूरा का पूरा long answer एक बार अच्छे से copy कर लेना और समझ भी जाना Thank you आगे पूरा का लेक है झाल